ग्राम सभा पहारपूर में जहां लगवए 110 पर पुरानी श्री राम चान की राधा कृष्ण मंदिर का है बुरहाल सरक्षिन उमाशंकर मिश्रा ने आरोप लगाते हुए कहा कि पड़ोस के इकुछ दौर लोगों द्वाराशो चाले वा नाली का गंदा पानी मंदिर परिसर करने में काफिस दिक्कत आ रही है उन्होंने कहा इसे महीने जन्दमास्ट में का प्रोग्राम होना है जिसमें गंद पानी के जमावं से आये हुए श्रधालों वो दिक्कतों का सामना करना करना पड़ेगा श्री मिश्रा ने बताया कि इस मामले में कई संभरात लोगों द्वारा पंचायत की गई प्रत्चात द्वारा नीर्ण लिया गया कि गंदे पानी का बहाव मंदिर परिसर में नहीं होना चाहिए लेकिन सरकस किसम के लोगों ने पंचायत की बात नहीं माने उन्होंने कहा कि इस सम्मर में कई अधिकारियों कुछ कायदी पत्र भी बेजा गया है लेकिन उचितकार भई नहीं हुई है अब सवाल यह उठता है कि मामले का दिस्टारण ना होने कहीं ना कहीं किसी अप्रिय घ राम रस्मर जान की राधा कृष्णा यह तो इसके सरबाकर हमारे खांदान के पाक साभ्यक्त ही रहते हैं ना इसमें गाउवाले रह सकते हैं ना और को बस बिपच्छी लोग जो है इसमें नाली निकालना चाहते हैं लैटिंग का गंदा पानी छोड़ देते हैं मंदिर प प्राइम ब्रेकिंग नीवस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और साथ ही डेली अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को प्रेंट को प्रेंट करें